दारू बेचवाता कोन है उनकी इनकोहरी की बात क्यों नहीं होता है सूटर मरता क्यों नहीं है पुरा गंगा के किनारे धारू ड्रंक्स जा हफीम सब भीकरा है क्या थानेदार को पता नहीं है कुछ दलाल नेता और पतादिकारी के साथ मिले रहते हैं और सारा कुकर्म वही करवाते हैं तीपक मेहता के सूटर यदि बहुत बड़ा सूटर है तो उसको सरकार मारती क्यों तो यह तो मैं सीथी के लोगों को बदाई देता हूं मैंने उसकी नहीं कहा था कि यह दारूबाद, जोती, पूरा परिवार हत्या करवाता हैं और इसमें मिली भगत है सभी इस्पेक्टर, दरोगा, दारूबेचवाता कोन हैं उनकी पहरी की बात को नहीं होती हैं कि शूटर मरता क्यों नहीं है क्या सरकार की गोली आग नहीं उकलती है इन्हों की गोली घंटा को मारेगी या तो तीन स्पीटी ट्राइल करिए आप किसी भी किमत पर अर परस्थितियों में और पूरा सुरक्षा एक लाइए जा और सभी रहे फड़िबार को लैसेंस दीजिए अब राजियों से निपट लेगा सिटी के लोग अब आती हो गया सरकार यह बताए ना अंतिम्तिन कब हो अंतिम्ति कि सुटर है यह बहुत बड़ा सूटर है तो उसका सरकार मारती बोल इन क्यों आप अंफमत यह नहीं हम चाहते हैं कैसे लोगarte इढ़िए किसी भी कि कब तक घंधर घंद मैं और यहां पट्नाओं परने यहिर। देलालनेता और पताधिकारी के साथ मृटए रहते हैं और सारा कुकर्म वही कर बाते हैं पूरा गंगा के किनार धारू धारू ध्रांग्स घाफीम सब भीकरा है क्या थानेदार को पता नहीं है क्या उसकी वस्वली नहीं होती है सब तो मिल कर के हो रहा है उसमें मैं क्या थो अभी तक इतने अवदालिक मामिले हो इसमें किसी किसी कालेपर में करवाई नहीं हो इसमें करवाई होगी और स्थित्यों में करवाई है लोग यहां दिल्ली बंबई में घर पर खर खड़िपते जा रहे हैं और एक यह सहाब है कि अपना घर बेच लिए है रिचैयरमेंट का पूरा पैसा लगा दियह थे दिल्ली में लेने के लिये अरे बाबुजी तो अपना एक नया घर खरीद भी तो रहे है ना नया घर खरीद रहे हैं कहांhang पुर्णिया में पुर्णिया में अरे बाबुजी इल्ली बंबई में घर खईदना अच्छी बात है लेकिन अपने घर पे घर खईदना बड़ी बात है आपके शेहर में आपका अपना घर झाल